धनू रासी वालों का आजिका रासी फल यणी की 10 सेप्टिम्बर 2020 का रासी फल लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 10 सेप्टिम्बर 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है अस्ट में नक्षत्र है रोहिनी पक्ष है क्रिस्न पक्ष दिन है गुरु बारे आज के दिन सुर्य उदे का समय है 6 बज के 3 मिनट में सुर्य अस्ट का समय है 6 बज के 31 मिनट में रितू है सरद आज का दिन काल है 12 घंट 27 मिनट 22 सेकेंड का महिना है अस्विन दोस्तों आज के दिन सुभ शमय शुरू होता है 11 बज के 40 मिनट एम से 12 बज के 35 मिनट पीम तक असुभ काल सुरू होता है 10 बज के 13 मिनट एम से 11 बज के 2 मिनट एम तक दूबारा है 3 बज के 12 मिनट एम से 4 बज के 2 मिनट पीम तक राहुकाल शुरू होता है एक बज के 51 मिनट पीम से तीन बज के 24 मिनट पीम तक दिसा सूल है दक्छिन दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग दोस्तों इस वेडियो के अंत में आपके आज के दिन का अनोखा टोट का भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक है तो आप उसे भी देखें और आज माने का पडियास करें लेकिन उससे पहले इस वेडियो को आप लाइक कर दें इस वेडियो के नीचे हर हर महादेब कमेंट कर दें और इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और वेडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके प्रेम संबंध के बारे में दोस्तों प्रेम संबंध के दृष्टी कौन से आपका शमय सामान से बहुत जयादा नीचे है आज से पहले अगर आपने अपने पार्टनर से कोई वादा किया था या कोई प्रोमिस किया था तो आज के दिन अपने वादे को आप पूरा करें अगर आप ऐसा करते हैं तो आने वाले शमय के दोरान आपके प्रेम संबंध के मामलों में आपको कहीं कोई पड़ेशानी न तो घर पड़िबार के दृष्टी कौन से आपका शमय बहुत ही जियादा बिहतर और सांदर है आज से पहले अगर आपके घर पड़िबार में किसी भी व्यक्ती के शाथ आपका शंबंध है खराब हो गया था कमजोर हो गया था तो आज के दिन अपने संबंध को आप प्रियास करें वैसे अगर आपके धन संपती की बात करें तो पैसों के दृष्टी कौन से आपका समय बहुत ही जियादा बिहतर और सांदर है दोस्तों आज के दिन आपके सामने में पैसे कमाने का मौका बीते दिनों के तुलना में कुछ जियादा रहेगा और इस वज़ आपको कहीं कोई पड़ेशानी नहीं होगा लेकिन अगर आपके स्वास्त की बात करें तो स्वास्त के दृष्टी कौन से आपका शमय शामाने से थोरा सा नीचे है आजिके दिन अपने गुसे पर आपको कंट्रोल करना होगा अन्य था आने वाले शमय के दोरान आपके गुस इसे के वजह से आपको पड़ेसानी का सामना करना पड़ेगा। दोस्तों आज के दिन अपने समय को बहतर और सांदार बनाने के लिए आप हनुमान जी, बजरंग बली को, गुर, वो चने का प्रसाद चढ़ाएं। अगर आप ऐसा करते हैं, तो आपका आने वाला शमय बहत ही जियादा बिहतर और सांदार होगा। दोस्तों आज के दिन आपके लिए सुभ रंग है के सरिया और पीला। आज के दिन आपके लिए भाग्यसाली अंक है तीन यानी की थिरी तो यही था। आज के दिन कारा सी फल तो इस वेडियो को आप लाइक कर दे, इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दे और वेडियो को आप हर जग सेयर कर दे, धन्यवाद।